आज की तारीख में कोई अगर डिफाइन करना चाहे इंडियन इकोनॉमी को तो उसके लिए एक सेंटेंस काफ़ी होगा, गई भैंस पानी में। अब पानी से बाहर कब निकलेगा, कैसे निकलेगा, वो 10 साल भी लग सकते हैं, 20 साल भी लग सकते हैं, और ऐसा ही कुछ माहौल चलता रहा तो 70 साल भी लग सकते हैं। और ये जो इकोनॉमी की का हाल है भारत का, इसका कारण कोरोना वायरस नहीं है बल्कि एपिडेमिक एक्ट 1897 है। अब पहले तो हम समझते हैं एपिडेमिक एक्ट क्या है, उसके लिए हमें समझना पड़ेगा एपिडेमिक वर्ड का मतलब क्या है, महामारी। एपिडेमिक वर्ड का मतलब समझने के लिए डब्ल्यू एच ओ के वेबसाइट पे आप देखिए इसका डेफिनेशन। एपिडेमिक का डेफिनेशन आप देख रहे हैं, the occurrence in community और a region of cases of an illness, specific health related behaviour और other health related events clearly in excess of normal expectancy. तो ये आपने देखा एपिडेमिक का डेफिनेशन, मतलब कि जितनी बीमारियां नॉर्मली होती हैं किसी एक पर्टिकुलर वस्तु से या किसी एक कारण से, उससे ज़्यादा और क्लियरली काफ़ी ज़्यादा बीमारियां हो तो उसे महामारी या एपिडेमिक का नाम दिया जा सकता है। अब मैं आपसे पूछता हूं, अनबाइस्ड होके बताइए, सोच के बताइए, क्या भारत में कोई एक पर्टिकुलर बीमारी ज़्यादा दिख रही है आपको? आप बोल रहे हैं केसेस बढ़ रहे हैं। देखिए मैं केसेस नहीं बोल रहा हूँ, मैं बीमारी पूछ रहा हूँ। केसेस अलग है, बीमारी अलग है। बीमारी मतलब कि इंसान बीमार पड़ गया। केसेस तो भारत में आज के आंकड़ा जो है एक लाख पच्चीस हज़ार केसेस अभी तक के हैं, एक लाख पच्चीस हज़ार केसेस, उसके बारे में बात बाद में करेंगे। मैं बोल रहा हूँ बीमारी, कितने लोग बीमार पड़े हैं और कितने लोग मरे हैं, how many people died, right. So जो number of people died that is four thousand से कम। और अगर इसमें भी एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि ये जो चार हज़ार लोगों का जो लेस देन फोर थाउजेंड डेथ बता रहे हैं, इसमें क्या सारे के सारे कोरोना वायरस से मरे हैं नंबर वन, या फिर कोमॉर्बिडिटी से मरे हैं, या वायरस के ट्रीटमेंट से मरे हैं? ये कैसे डिफाइन होगा? कोई भी जो पॉजिटिव आता है और उनकी डेथ हो जाती है तो क्या वो ज़रूरी है कि कोरोना वायरस की वजह से ही मरे हैं? क्यों ना हम ये माने कि वो जो अनअप्रूव्ड मेडिसिन्स हैं, जो एक्सपेरिमेंटल ड्रग्स हैं, जो कोरोना वायरस के पेशेंट को दिए जा रहे हैं, उनकी वजह से डेथ है, क्यों ना माने हम? कम से कम एक आध तो उनकी वजह से मरे होंगे, लेकिन वो तो ज़ीरो का आंकड़ा बता रहे हैं। तो यहाँ पे एक बड़ा क्वेश्चन है। लेकिन अब आप देखेंगे कि एक्सपोनेंशियली एक्सपोनेंशियली ये जो डेथ का आंकड़ा बढ़ता जाएगा, उसका एक खास कारण है। पिछले दिनों आईसीएमआर जो कि हेल्थ मिनिस्ट्री के का एक पार्ट है, उसने डेथ सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट है उसमें वो बदलाव कर दिया। बदलाव ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कोई अगर निमोनिया से डेथ होता है या फिर कोई ब्रेथलेसनेस से डेथ होता है, जिसे कहते हैं एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, या फिर कोई कार्डियक इंजरी से डेथ होता है, या बॉडी में क्लॉट पाया जाता है, ब्लड क्लॉट, तो वो सारा कोरोना वायरस के खाते में आ जाएगा।
मतलब ये कि पेशेंट का कोरोना वायरस पॉजिटिव आए, नेगेटिव आए, ना आए, कोई मतलब नहीं है। याद रखिए पिछले साल हर साल लगभग निमोनिया से डेढ़ लाख लोग मरते हैं भारत में, यानी कि इस साल वो डेढ़ लाख लोग अगर मरते हैं तो वो खाता किस में जाएगा? कोरोना के। सिमिलरली ब्रेथलेसनेस, मैं आपसे पूछता हूँ ऐसा कब होता है कि कोई इंसान मर रहा है और कोई सांसों की दिक्कत नहीं हो रही हो, हार्ट की दिक्कत नहीं हो रही हो? आफ्टर ऑल मरने का मतलब ये है कि हार्ट रुक जाता है और सांसें रुक जाती है। तो वर्चुअली इसका मतलब ये कि भारत की धरती में अगर कोई मरेगा तो वो कोरोना वायरस से मरेगा या तो वो मरेगा ही नहीं। मैं ये बोलना चाह रहा हूँ आने वाले दिनों में जो नंबर ऑफ डेथ का जो आंकड़ा देखेंगे एक्सपोनेंशियली बढ़ने वाला है, जिससे ये जस्टिफाई हो जाएगा कि हमने एपिडेमिक एक्ट लगाया था या हमने lockdown किया था, देखिए केसेस कितने बढ़ गए, कितने डेथ बढ़ गए, जबकि वो डेथ क्या कोरोना डेथ है। अब आते हैं केसेस पे। आपको कैसे पता एक लाख पच्चीस हजार केसेस है भारत में? उसका सिर्फ एक ही तरीका है, that is called R T P C R test, जो कि जनवरी महीने से अभी तक वो टेस्ट चल रहा है। ये जो टेस्ट है, जब से ये टेस्ट कर रहे हैं तब से एफडीए ने, यूएस के एफडीए ने इसे अंडर इमरजेंसी ऑथराइजेशन में रखा है। उसका मतलब ये है कि अनअप्रूव्ड, इसका सीधा मतलब है अनअप्रूव्ड। और वो मैं नहीं बोल रहा हूँ, वो एफडीए में इसका डेफिनेशन लिखा है कि जो इमरजेंसी ऑथराइजेशन का मतलब ही होता है अनअप्रूव्ड। वो तब अनअप्रूव्ड था जनवरी महीने में कि ये टेस्ट किट कैसे काम करेगा कुछ नहीं पता था, तो अनअप्रूव्ड में रख दिया। लेकिन अब ये पाँच महीने हो चुके हैं, मई का महीना आ चुका है और अब तक पूरे दुनिया में लगभग दो करोड़ से ज़्यादा टेस्ट हो चुके हैं। यानी कि इस टेस्ट किट को दो करोड़ बार टेस्ट यूज़ कर दिया गया है। यूएस में ही एक करोड़ बीस लाख बार टेस्ट कर दिया गया है। लेकिन आज की तारीख में भी अगर एफडीए के साइट में जाते हैं तो अभी भी ये अनअप्रूव्ड में ही है। और इतना ही नहीं, अभी भी इसके कोरोना इस टेस्ट किट के बारे में क्या लिखा गया है टेस्ट किट मैनुअल में, वो आप स्क्रीन पे देखिए। इसमें जो अभी भी साफ साफ लिखा है, पढ़िए, positive and negative predictive values are highly dependent on prevalence. False positive test, negative test result are more likely when prevalence of the disease is high. False positive test result are more likely when prevalence is moderate or low. मतलब ये कि कभी भी पॉजिटिव हो सकता है, कभी भी नेगेटिव हो सकता है, फॉल्स पॉजिटिव फॉल्स नेगेटिव, उसका कोई मापदंड नहीं है। दूसरा देखिए, पढ़िए important point, detection of viral RNA may not indicate the presence of infectious virus और that of 2019 nCoV is the causative agent for clinical symptoms. मतलब वायरल आरएनए होने का मतलब ये नहीं कि वो वायरस ही है बॉडी में, ये क्लियर कर दिया है टेस्ट, और अभी भी ये स्टेटस लागू है दो करोड़ टेस्ट होने के बाद। आगे पढ़िए, the performance of this test has not been established for monitoring treatment of 2019 nCoV infection.
तो ये क्लियर हो चुका है जब जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे कि ये टेस्ट कोरोना वायरस का एक्चुअली टेस्ट है ही नहीं, इस टेस्ट के रिजल्ट को हम रिलायबली मान ही नहीं सकते। अब अगर मानते भी हैं तो इससे ये साबित होता है कि इसके बॉडी में कोरोना वायरस है। और भारत के केस में जो आंकड़ा आप देख रहे हैं वो बताया जा रहा है एक लाख पच्चीस हज़ार केसेस हैं, एक लाख पच्चीस हज़ार लोग बीमार हैं, ऐसा नहीं है, केसेस हैं। जितने लोगों के बॉडी में वायरस होगा उसको एक आंकड़ा मान लिया जाएगा। लेकिन सच बात तो यह है, जर्मनी के सैंपलिंग को देखें, आइसलैंड के सैंपलिंग को देखें, न्यूयॉर्क के सैंपलिंग को देखें, कई सारे देशों ने सैंपलिंग किया, उसमें यही आया कि उन देशों के ऑन एवरेज 10% से लेकर 14% लोगों के बॉडी में कोरोना वायरस आके जा भी चुका है। तो भारत के केस में अगर मैं एक्सट्रोपुलेट करूं तो ये बन जाता है करीब 14 करोड़ लोग। 140 करोड़ लोगों में से 14 करोड़ लोगों के बॉडी में कोरोना वायरस आके जा चुका है। ये मेरा एस्टिमेट है। इसका मतलब कि भारत में जो टोटल केसेस होने चाहिए वो है 14 करोड़ केसेस। लेकिन क्या 14 करोड़ लोग बीमार पड़े हैं? इलनेस, महामारी का कनेक्शन केसेस से नहीं है। महामारी की डेफिनेशन ये नहीं कि कितने लोगों के बॉडी में वायरस है उतने के तो महामारी मानी जाएगी, नहीं। इस वक्त आपके बॉडी में, मेरे बॉडी में पचास हजार तरह के वायरस हैं वो, लेकिन उससे क्या हम बीमार पड़ रहे हैं? That is more important. महामारी मतलब कि किसी वायरस से बीमार पड़ना या किसी चीज की वजह से बीमार पड़ना, that is called महामारी, राइट। लेकिन वायरस इटसेल्फ होना कंडीशन काफ़ी नहीं है कि महामारी घोषित कर दे कर दें। तो वायरस तो हमारे बॉडी में पचास हज़ार है, that means कि बारह महीने महामारी ही लगा रहेगा, लेकिन क्या हम उससे बीमार पड़ रहे हैं? That is the most important thing. अब मैंने आपको बताया कि दो करोड़ टेस्ट हो चुके हैं, उसके बाद भी ये अनअप्रूव्ड है, मतलब ये रिलायबल टेस्ट है ही नहीं, जिसको बेस बना के एपिडेमिक एक्ट लगा के जो भी कुछ आपके आसपास हो रहा है वो तो देख ही रहे हैं। तो इसका मकसद क्या है? ये पूरा जो तामझाम, पूरा जो खेल देख रहे हैं, इसके पीछे का मकसद मैंने आपको तीन फरवरी को ऑलरेडी बता दिया था। थ्री फरवरी 2020 मैंने वीडियो रिलीज किया था, वीडियो का नाम था corona virus the business of fear. ये वीडियो यूट्यूब ने तीन दिन के अंदर डिलीट कर दिया। फेसबुक में स्क्रॉल करके जाएंगे मेरे फेसबुक में तो तीन फरवरी में जाएंगे तो ये वीडियो आपको मिल जाएगा। और इस वीडियो में मैंने बताया था इसका कारण क्या है, और वही अब सब सत्य होते हुए दिख रहा है। कारण है ये एक बिजनेस मॉडल है, चाइना और यूएस का किया हुआ एक खेल है, राइट, जिसमें सिर्फ इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए किया गया है। चाइना का इकोनॉमिक बेनिफिट तो जग जाहिर है। आ, हमने क्या किया, भारत ने अपने सारे कारखाने तो बंद कर दिए, तो अब सारी चीज़ हम चाइना से इंपोर्ट कर रहे हैं, चाहे वो थर्मोमीटर हो, चाहे वो टेस्टिंग किट हो, और वो भी जितना उसका वर्थ है उससे पाँच सात गुना ज़्यादा दाम पे घटिया माल इंपोर्ट कर रहे हैं। तो चाइना को कितना इकोनॉमिकली बेनिफिट हुआ ये आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। अब बचा सवाल, सवाल सिर्फ यूएस का। अगर आपको यूएस के बेनिफिट या इकोनॉमिक बेनिफिट के बारे में जानने की उत्सुकता है तो आप स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जाइए और जाके फोर्ब्स मैगजीन में दो दिन पहले ही रिपोर्ट आई है, वो देख के आप चकरा जाएंगे, शॉक्ड हो जाएंगे कि यूएस को कितना ज़्यादा फ़ायदा हो गया है, उनको इकोनॉमिक बेनिफिट कितनी ज़्यादा हुई है पिछले तीन महीने के अंदर ये कोरोना के दौर में। आप बोलेंगे यूएस में तो केसेस बढ़ रहे हैं। देखिए, जो मैंने अभी डिफाइन किया, आईसीएमआर ने जो अपनी गाइडलाइन चेंज की डेथ की, द सेम गाइडलाइन सीडीसी ने कुछ तीन हफ्ते पहले चेंज किया अपने कंट्री के लिए कि वहाँ पे कोई मौतें होंगी तो कोरोना डॉक्टर को बताया गया वहाँ के डॉक्टरों को कि अगर कोई भी डेथ होती है यूएस के धरती में तो डॉक्टर बिना कोरोना के टेस्ट कराए भी उसको चाहे तो कोरोना डेथ बता सकता है, अगर टेस्ट के दौरान, अगर मरने से पहले कोई सिम्टम्स हो। सिम्टम्स कौन से हों मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, निमोनिया के सिम्टम्स हों या कार्डियक इंजरी हो, इस तरह की चीज़ें हों तो डॉक्टर का मन करेगा तो कोरोना लिख देगा या लिखना चाहिए, ऐसा वहाँ पे इंसिस्ट किया गया फॉर द डॉक्टर्स. तो मतलब ये कि वहाँ पे जब केसेस बढ़ते हुए नजर आए, डेथ बढ़ते हुए नजर आएंगे कि भाई साठ हज़ार लोग मर गए, सत्तर हज़ार लोग मर गए, अब देखो दो लाख लोग मर गए। देखिए वो सारे कोरोना से नहीं मरे, लेकिन वो डेफिनेशन चेंज हो गया, यानी कि यूएस में जब कोई मरेगा, भारत में जब कोई मरेगा तो एक्चुअली वो कोरोना से मरेगा, ऐसा हम मान लेते हैं, राइट। और उसका उसके लिए कोई आरटीपीसीआर टेस्ट करना है ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये भी लिख दिया गया है कि बिना टेस्ट के डॉक्टर अपनी आंखों से देखेगा और तुक्का मार के लिख देगा कोरोना से मर गया, या नहीं लिखेगा तो लिखना ही पड़ेगा, बिकॉज जब भी कोई इंसान मरता है तो अक्सर ब्रेथलेसनेस होती है, अक्सर कार्डियक प्रॉब्लम होती है, अक्सर बॉडी में क्लॉट आ जाता है, यही सारे बेसिक कारण होते हैं, राइट। कैंसर में तो क्लॉटिंग से ही मरते हैं। तो आप जो डेथ के आंकड़े देख रहे हैं यूएस के, डेथ के आंकड़े देख रहे हैं इंडिया के, जो आने वाले टाइम में एक्सपोनेंशियली बढ़ने वाले हैं, so that will be a misleading thing to justify कि हमने जो सारा कुछ किया है या किया था या कर रहे हैं ये बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। तो ये सारी बातें आपको समझना होगा ताकि हम अब सोचें, दिमाग लगाएं कि वो भैंस को पानी से कैसे निकालें। मैं doctor Biswaroop Roy Chowdhury, all the best, thank you, जय हिंद।